आकलन कर रहे थे। आ, एक बात तो ज़रूर है कि नीलेश दादा सेठ ने एक ऐसा फॉर्मेट आपको इंट्रोड्यूस कराया है बकौल हरीश पंड्या की इस तरह के अब टूर्नामेंट एक सीज़न में दो से तीन हम चार भी देख सकते हैं क्योंकि हर टीमें अपने स्टेट को रिप्रेजेंट कर रही है हर खिलाड़ी चाह रहा है कि उसके खासतौर से करण अम्बाला ने भी जो ओपिनियन दिया कि उन्होंने बहुत क्रिकेट खेला है लेकिन आज जो खेलने का मज़ा था वो कुछ अलग ही था।
और जब स्टेट लेवल की टीमें अच्छा TennisBallCricket खेलेगी तो हो सकता है हर स्टेट का TennisBallCricket एसोसिएशन भी फॉर्म होगा, जिसके जरिए खिलाड़ियों को सहूलियतें भी, आ, मुहैया कराई जाएंगी। तो मेरे ख्याल से I think, uh, this type of cricket is going to stay. Well it will depend कौन सा राज्य इसको किस तरह लेता है, और हो सकता है कि केवल महाराष्ट्र नहीं, आने वाले दिनों में इस तरह की प्रतियोगिताएं हमें अलग राज्यों में भी देखने मिले।
एग्जैक्टली, खेल की शुरुआत होती हुई। वेलकम ऑल ऑफ यू, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। टॉस को जीता था गुजरात बालाजी स्पोर्ट्स ने और पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया था, बल्लेबाजी की दावत दी थी RAJASTHAN MP को। मेरे साथ वॉइस ऑफ इंडिया हरीश पंड्या है। आ, जब वो कमेंट्री बॉक्स में रहते हैं तो सीखने का एक मज़ा अलग ही रहता है, चाहे वो दर्शक हों, चाहे हमारे कमेंटेटर साथी हों, चाहे क्रिकेटर्स हों। तो खेल की शुरुआत होती हुई एक गेंद हो चुकी है इस ओवर में। अभिषेक गेंदबाजी कर रहे हैं, सामना करेंगे बैट्समैन नदीम, जो कि एक अभी पटेल गेंदबाजी कर रहे हैं। फील्ड की जमावट देखिए, शॉर्ट टर्म एंड डिपिच गली, कवर मिड ऑफ, क्रीज के कोने से स्लाइस किया है, कलाबाजी जरूर वहां खाई है लेकिन गेंद को कैरी नहीं कर पाए, दूर से खेला था, मोटा सिरा लगा था। What a ball.
इसके पीछे वाले मैच में भी हमने देखा फ्लाई स्लिप में बहुत उम्दा कैचेस, विकेटों के पीछे विकेट कीपर द्वारा कैचेस लिए गए हैं। और अभी पटेल जिस तरह से गेंदों को काटते हैं, लगभग अनिश्चितता के गलियारे के आसपास गेंद को उन्होंने टप्पा खिलाया था, शरीर से थोड़ा दूर खेले, बॉल कैरी नहीं हुई, लेकिन आज रवि बनारस ने जो कैच लिया है, I think that is catch of the day.
Abhi Patel इस मर्तबा ऑन द राइज ड्राइव जरूर किया, फोर्स किया था सीधा मिड ऑन पे, कोई रन नहीं। एक बात है कि अभी पटेल क्रीज के कोने का अच्छा इस्तेमाल कर रहे हैं हरीश, और हमने देखा कि ये गेंद कट कर जो स्टॉक गेंद रहती है बाएं हाथ की, वो अंदर आई थी।
बहुत अच्छा नियंत्रण है उनका, बॉलिंग एक्शन भी स्मूथ है और पोजीशन भी देखिए।
इस मर्तबा तेज तर्रार गेंद, राइजिंग एंड सरप्राइजिंग बॉल, इसी गेंद की बात कर रहा था मैं। What a ball,
बहुत लाजवाब पिच से मदद ले रहे हैं। और देखिए, जब आप टूर्नामेंट खेलने आते हैं तो आपके पहले जो टीमें खेली है उसके बॉलिंग अटैक को, उनके बॉलिंग प्रदर्शन से भी आप सीख सकते हैं। केवल आप अपनी टीम से नहीं, अच्छा मैच देखकर भी आप सीख सकते हैं। और वो उन्होंने बहुत अच्छे से आत्मसात किया है और अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं।
अभी पटेल गुजरात के तेज गेंदबाज, सामना करेंगे उनका बैट्समैन अंकित। रन अभी तक आ ही नहीं रहे, केवल स्कोरबोर्ड पर एक run. Left arm round stump जाते हुए अंकित को फिर गेंद को खेला है गैप में, गेंद ट्रैवल होती हुई तेज आउटफील्ड पर, वाइड लॉन्ग ऑन बाउंड्री के बाहर, चार run. Harish, what do you think about इस टर्म?
फिनिश किया है उन्होंने। आ, उनकी आईसाइट बहुत अच्छी थी, उन्होंने गेंद को भांप लिया था और जिस तरह से उस शॉट को अंजाम दिया, चार रन की मोहर लगाने में कामयाब रहे थे अंकित। RAJASTHAN MP साथ में खेल रही है और एक और एक मानो ग्यारह बन गए हैं।
अंकित को फिर बढ़िया गेंद, जागते रहो का आदेश देती हुई, गुडलेन पे पड़ने के बाद बिल्कुल तेज कान के पास से जाते हुए। हरीश, बिल्कुल सही कहा आपने पिछले शॉट के बारे में, सदा गोपानन रमेश की याद ताजा हुई, जिस तरह आईसेट बैट्समैन थे। ये हैं दोस्तों हरीश पंड्या। कहते हैं कि experience is not only best teacher but also best feature.
आखिरी गेंद जो आपने अभी पटेल की देखी, चिन म्यूजिक की याद दिलाते हुए, जिस तरह वेस्ट इंडीज ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज कोई ज़माने में एशेज में और बाकी सीरीज में बॉलिंग किया करते थे, आ, ये जो पिच है इसके ऊपर बहुत अच्छा उछाल है, उसकी मदद आप किस तरह से लेंगे? जैसे कुदरत ने हमको बहुत सारे संसाधन दिए, पानी दी, हवा दी, लेकिन हम उसे कैसा इस्तेमाल करेंगे ये हम पर है। बिल्कुल उस तरह क्रिकेट में इतना अच्छा पिच मिलना, कृष्णा सातपुते इसके पहले बता चुके हैं कि ये मेरा फेवरेट ग्राउंड है, यहाँ पे मैं तीन चार टूर्नामेंट खेलता हूँ। He is the right person, but I think this is the best pitch for bowlers.
गेंदबाजी में देखना है कि दूर वाले छोर से किसको लाया जाता है। पांच ओवर के लिए 25 मिनट का आपको समय दिया गया है। बंटी पटेल जो कि टीम के कैप्टन है, बहुत ही हॉट खिलाड़ी माने जाते हैं।
और बेस्ट फील्डर अवार्ड उन्होंने आ, कल जीता, क्योंकि अवार्ड सेरेमनी जो था उसमें आ, उनका एवी हमने देखा था।
इस मरतबा फिर ऑन ड्राइव किया है ऑफ़ स्टंप के बाहर से कलाबाजी खाते हुए गेंद को रोका वाइडिश मिडॉन में एक रन बनाते हुए नदीम। कुल स्कोर छह six without loss. Mandatory power play का दूसरा ओवर चलता हुआ पुणे में इस वक्त मौसम बहुत ही खूबसूरत है, आइडियल क्रिकेट कंडीशन, ठंडी हवा के झोंके बहते हुए। राजदीप जडेजा कदमों का इस्तेमाल निकल के मारा, मिस टाइम स्ट्रोक है, डीप मिड ऑफ़ में खिलाड़ी और आउट हो गए बैट्समैन अंकित।
कि कल उन्हें बेस्ट फील्डर का अवार्ड क्यों मिला है।
यस, बहुत बढ़िया कैच। कहते हैं कि गुजरात की खुशबू उन्हें कहा जाता है, टीम के कैप्टन भी है। होने थे जितने खेल मुकद्दर के हो गए, हम टूटी नाव लेके समंदर के हो गए और खुशबू हमारे हाथ को छूकर निकल गई, हम फूल सबको बांट के पत्थर के हो गए।
तो अब फ्रंट फुट पर गलत क्रिकेट शॉट उन्होंने खेला। बिल्कुल जो ये पिच है इसके ऊपर खेलना ये आसान काम नहीं है। You got to be doubly sure. आज शंकर हसदा ने जो पारी खेली या उज्जवल ने पारी खेली, अगर ये दो तीन पारियों के अपवाद को अगर मैं निकाल दूं तो ओवरऑल यहाँ पर जो परिस्थितियां हैं वो आसान नहीं रहेंगी बल्लेबाजी के लिए। लेकिन आसान कुछ भी नहीं है, सब कुछ अगर आसानी से मिल जाता आ, तो फिर क्या बात थी। नदीम धनौरी की पारी और उनके साथ जुड़ते हुए राहुल निर्मल। नदीम धनौरी की पारी के ऊपर पूरे राजस्थान की नजर रहेगी, खास करके झुंझुनू के लोगों की, जहां से वो ताल्लुक रखते हैं। और देखना होगा किस तरह से खेल आगे बढ़ेगा।
इस मरतबा ब्लाइंड स्विंग करना चाहता, गेंद बल्ले के करीब से विकेट कीपर के पास। देखिए बहुत ताज्जुब रहा था, हालांकि अंकित मौर्य जो आउट होके चले गए वो रिवर्स शॉट खेलने में ज़्यादा रुचि रखते हैं, लेकिन उनको भी पता था कि इस पिच पर ज़्यादा जोखिम नहीं लिया जा सकता है। कमाल की बॉलिंग कर रहे हैं राजदीप जडेजा। स्विच हिट, कमाल का शॉट है और गेंद चार रनों के लिए जाती हुई, बहुत ही जबरदस्त स्ट्रोक एक्स्ट्रा कवर में।
राहुल निर्मल के बल्ले से जो शॉट था वो था मखमल भरा। क्या अंदाज में, मतलब सोचा भी नहीं था।
रादीप जडेजा गति परिवर्तन, ऑफ कटर थी बाएं हाथ के बैट्समैन के लिए बाहर निकली और कहीं भी पैरों में हलचल नहीं थी। जहां मोबाइल में नेटवर्क जरूरी है, क्रिकेट में फुटवर्क जरूरी है। राजदीप जडेजा निर्मल को बहुत ही दर्शनीय स्ट्रोक, बुलेट शॉट, कोई अपनी जगह से नहीं हिला, चार रन।
बिल्कुल जूसी हाफ वॉली, और जिस तरह से उन्नत होकर खेला है उस गेंद को, और खास करके लेफ्टी बैटर का कवर ड्राइव देखने लायक होता है और वहां पर आंखों को ठंडक पहुंचाने वाला चार रन।
अरे शाह, end of the power play quota, end of the two over, चौदह रन बने, क्या मानते हैं आप, इनफ टोटल और नॉट?
देखिए, इच्छाओं का अंत नहीं है, इसलिए दो ओवर चौदह पर्याप्त है या नहीं ये तो बल्लेबाज के बल्ले की भूख बता पाएगी। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि भले ही एक विकेट गिरा हो, राहुल निर्मल ने जो दो शॉट्स खेले हैं वो अब ये ऐलान करते हैं कि आने वाले चार ओवर में मजा आने वाला है।
अगली दो टीमों को टॉस के लिए तैयार रहना है। खेल की शुरुआत होती हुई गेंदबाजी में मेरे ख्याल से कंटिन्यू रखा गया है। अभी पटेल को पहले ओवर में कमाल की बॉलिंग की। बहुत ही खूबसूरत मौसम, हरी घास इस वक्त पूरी तरह चमकती हुई, सब्जा जिसे कहते हैं। सामना करेंगे नदीम धानोरी। इस मरतबा पहली गेंद, जैसा हरीश पंड्या ने बताया, one of the great opener, लेकिन कहीं ना कहीं इस विकेट पे थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं,
थोड़ा समय लगता है। कभी कई क्रिकेटर ऐसे होते हैं जो थोड़े लेट स्टार्टर होते हैं, थोड़ा समय लेते हैं, लेकिन एक बार सेट हो जाते हैं फिर अच्छा खेलते हैं। मेरे ख्याल से थोड़ा समय ले रहे हैं अभी को पढ़ने का।
इस मर्तबा पुल कर दिया है और गेंद सीधा दर्शकों में, गजब का शॉट खींच के मारा, छह run.
In the arc out of the park. सबसे बड़ी बात है स्ट्रोक सिलेक्शन। नदीम धनौरी
नदीम को क्या दिल का शॉट है, शॉट ऑफ डे, गेंद कवर पॉइंट के ऊपर जाती हुई, चार run. It has been a classical inside out stroke from Nadeem.
एक कहानी है जो सबको सुनानी है, आक्रामक बल्लेबाजी मेरी निशानी है, शांत हूं समुंदर जैसा गुस्सा मेरा सुनामी है, इसलिए मेरी बल्लेबाजी की पूरी दुनिया दीवानी है।
नदीम धनौरी शांत थे, तूफान के पहले की खामोशी, और जो उन्होंने बल्लेबाजी की है, शानदार, जानदार, असरदार, अफलातून बल्लेबाजी।
Abhi Patel in tremendous under pressure now. Nadeem को इस मर्तबा अच्छी गेंद आगे रखा था, टिप्पा खाने के बाद गेंद ने काटा बदला, अच्छी वापसी हम कहेंगे। लेकिन पिछली आरेख देखिए, आ, हम देखते हैं तो पिछले पांच छह गेंदों में यहां पर अठारह रन आए। Abhi Patel left arm round stumps, इस मर्तबा इनफील्ड के ऊपर से खेला है, गेंद लॉन्ग ऑफ बाउंड्री पर चार रन। क्या बल्लेबाजी कर रहे हैं अब Nadeem Dhanori.
Stand and deliver. और बाद में मध्य प्रदेश, दोनों बाजू बाजू में हृदय प्रदेश भी कहा गया है क्योंकि भारत का हृदय है मध्य प्रदेश, और वहां की खुशबू गुजरात की खुशबू के साथ में भिड़ रही है।
अभी पटेल नदीम को क्रैकिंग स्ट्रोक, लेकिन पीछे प्रोटेक्शन रखा गया था। डीप कवर पॉइंट पे दूर से थ्रो पहुंचा है, रन के लिए हिरन बन गए नदीम, दो रन पूरे किए। अब राजस्थान का क्रिकेट देखने को मिल रहा है, जहां पहले ओवर में पिछड़ रही थी, तीन ओवर की समाप्ति के बाद रन बने तीस, विकेट गिरा है एक। आउट होने वाले बल्लेबाज अंकित मौर्य थे, लेकिन नदीम धनोरी और राहुल निर्मल दोनों गजब की बल्लेबाजी कर रहे हैं। और बचे हुए तीन ओवर में फिर से मैं टीमों को याद दिला दूं कि 25 मिनट में आपके पांच ओवर करना है, अथवा आपको पेनलाइज किया जाएगा, एक खिलाड़ी अंदर आएगा। आइए सुनते इंडिया कप में वॉइस ऑफ इंडिया, कल आईटीसी का जो उन्होंने फंक्शन को कवरेज दिया, आज जो ओपनिंग सेरेमनी थी, उसके बाद कमेंट्री के सरताज हरीश पंड्या लीड करेंगे माइक को।
शुक्रिया आपका। दोस्तों, आप देख रहे हैं Dubai Book presents India Cup season one, organised by tenniscricket.in, Nilesh Bhintade Sports Foundation and JVA Brothers, Mister Vijay Agarwal, powered by Global Gaming, kit partner Virat Apparels, man of the series sponsored by Equira Builders, Naresh Bhoir, supported by Akshaya Chaitanya, associate sponsor Oxy Rich. नए ओवर की शुरुआत होने जा रही है, जिसको करने आ रहे हैं राजेश नायडू।
टीम का बताने।
और राजेश नायडू की गेंद पुल कर दिया, यहां पर जाना होगा। राजेश नायडू ने पिछले ओवर में जो ज्यादा रन खर्च किए थे, इस ओवर की पहली गेंद पर विकेट यहां पर हासिल कर लिया। जनिश ने कैच को अंजाम दिया।
वॉरियर्स दोनों कैप्टन से रिक्वेस्ट है कि आपको टॉस बॉक्स से जुड़ जाना है। बढ़िया कैच, इस तरह के कैचेस आसान नहीं रहते।
बिल्कुल, और यहाँ पर आउट होकर लौटना पड़ रहा है राजेश राहुल निर्मल को। अब आ चुके दिलीप बिजवा, और दिलीप बिजवा ये बहुत बड़ा नाम है मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में। अगली गेंद और बिजवा ने आते ही वहां पर बल्ला घुमा दिया और गेंद को घूम घुमा के चौके में परिवर्तित कर दिया। आलीशान चौका।
बिजवा का बिजली भरा हुआ शॉट, कितने जल्दी उन्होंने अपने आप को पोजीशन किया, लगता है कि उनके पास काफी समय है। ये देखिए गेंद के लाइन के अंदर आए, control hook shot vacant area में चार run.
Score 34 for the loss of two wickets. पहला विकेट छह पर, दूसरा तीस पर। 24 रनों की शराकत दूसरे विकेट के लिए हमने देखी। और अब यहाँ पर दिलीप बिजवा, दिलीप बिजवा ने वाकई में बहुत सारे इनाम जीते हैं। इला अरुण का गाना आता है बिछुड़ा बिछुड़ा, यहाँ पर बिल्कुल बिजुआ बिजुआ देखो बिजुआ बिजुआ जम गया बिजुआ। बिजुआ ने जो स्टार्ट किया वहां पर और चौके से, देखिए रेड और ब्लू का कॉन्टेस्ट मुझे बहुत पसंद है। मैनचेस्टर यूनाइटेड चेल्सी को हम देख रहे हैं, कोला वॉर के कलर्स हैं ये, और ये मुकाबला बहुत तगड़ा होगा। गुजरात और राजस्थान दोनों बाजू बाजू में स्टेट्स हैं और एक दूसरे के सीमाओं में खेलने जाते भी हैं, तो मेरे ख्याल से ये मैच अच्छा होगा। एक दूसरे की खूबियां खामियां अच्छी तरह पता है और उसका पूरा जो एडवांटेज है वो यहाँ पर टीमें लेना चाहेंगी।
हरीश देखिए RAJASTHAN MP की जहां तक बात है, अब तक जो चार बैट्समैन आए हैं वो बहुत ही जबरदस्त बैट्समैन है। माना कि अंकित मौर्य जिनसे काफी अपेक्षा थी, सस्ते में आउट हुए।
नहीं, और सामने गुजरात जो है ये भी तगड़ा टीम लेकर मैदान में उतरी है। हो सकता है भांगी नाखू तोड़ी नाखू भुक्को करी नाखू, इस तरह की बल्लेबाजी हम देखें। बिजवा ने मिस टाइम कर दिया है, लेकिन वहां निर्जन क्षेत्र की तरफ जाती हुई गेंद थी और अब जाकर उसे कैच में तब्दील कर दिया गया।
किसने कैच लिया है?
जेनिश जेनिश ने ये कैच ले लिया। जेनिश जिसने कैच को किया फिनिश,
जनीश तो नहीं, इनको जीनियस कहना चाहिए जिस तरह कैचेस पकड़ रहे।
आउट हो गए बिजवा और एक और विकेट का पता नहीं।
देखना चाहेंगे गेंद इतनी ऊंची आसमान में खड़ी रह गई थी और ये कैमरा वर्क देखिए, बिल्कुल कैमरे के आंख में गेंद कैद, ये नीचे आती हुई और ये वहां पर फील्डर आते हुए। This is the wonderful telecast.
tenniscricket.in ये टेलीकास्ट की दुनिया का बादशाह है और जिस तरह से संतोष नानेकर ने प्रगति की है, चाहे क्रिकॉन कप हो या फिर इंडिया कप हो, I think उन्होंने एक दुनिया के सामने मैसेज रखा है कि अगर आप अपने सपने को चेस करते हैं, आपके सपने ज़रूर पूरे होते हैं। केवल ज़रूरत है उस सपनों के साथ आपको चलने की। सपने जो है ये आपको सुलाते नहीं है, सपने जो है आपको जगाते हैं और जो जाग कर सपने देखता है उसके सपने जरूर पूरे होते हैं।
और होना भी ये चाहिए कि मंजिल आपको ख्वाबों में नजर ना आए, सपनों में। मंजिल आपको आप, जहां आप खड़े हैं, वहीं पकड़ लेना है। बैट्समैन आमिर सोहेल,
आमिर सोहेल को मौका दिया गया है। आउट होने वाले बल्लेबाज चार, आठ और चार के स्कोर पर आउट हुए हैं निजी स्कोर पर। राजेश नायडू की पटकी हुई गेंद बहुत ज़्यादा ऊपर उठी थी और वाइड बॉल दी जा रही है अंपायर द्वारा। अंपायर करुणाकर कोटियन वहां पर इशारा करते हुए कि आपने ये बाउंसर गेंद की है, बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई थी।
लगभग वेस्टेज गेंद कहेंगे क्योंकि वाइड भी मिला और बैट्समैन के रीच के बाहर।
इस बार मिस टाइम और आउट हो जाएंगे। देखिए लालच दिया गया था वहां पर, नदीम धनौरी अंपायर की तरफ देख रहे, लेकिन आउट होकर वापस लौटना पड़ेगा ये कैच को। अभी पटेल द्वारा ये कैच।
आपने नदीम की बात की हरेश, कोई ऐसी इनिंग उनकी जो आपकी नज़र में सबसे अच्छी हुई शेयर करना चाहेंगे?
मेरे ख्याल से राजस्थान में एक दो, दो या तीन महीने पहले की शायद बात है जहां मैन ऑफ the series उन्होंने जीता था। और राजस्थान में दरअसल में इतने टूर्नामेंट होते हैं कि उनको कम मौका मिलता है राजस्थान से बाहर निकलने का। जिस तरह आपके साथ होता है, आप भिवंडी के टूर्नामेंट में इतने मसरूफ रहते हैं कि काफ़ी समय बाद फिर आप भिवंडी के बाहर निकल पाते हैं। बिल्कुल वैसा नदीम धनौरी का है। आपकी जो पॉपुलैरिटी भिवंडी में है, बिल्कुल वही पॉपुलैरिटी उनकी राजस्थान में है। तो कहने का मतलब ये है कि राजस्थान के जो टूर्नामेंट है उसमें वो अच्छा कर रहे हैं, लेकिन जब आप ऑल इंडिया लेवल पर आते हैं, एक कप्तान की पारी कही जाएगी। जिस तरह से वो खेल रहे इनिंग को पकड़कर, भले उनके साथी बिछड़ते चले जा रहे हैं, पहला विकेट छह पर, फिर तीस पर, फिर चौंतीस पर और पैंतीस पर, तीस से पैंतीस आते आते उन्होंने तीन खिलाड़ी खो दिए।
एग्जैक्टली, देखना है कि अभी भी काफ़ी और बचे हैं और किस तरह बाकी बैट्समैन साथ निभाते हैं।
नए बैटर है शाकिर शाकिर के बल्ले का मोटा सीरा रिले कैच हो सकता था। आज कई मर्तबा ऐसा हुआ है। सिद्दीक भाई, TennisCricket में कॉट बिहाइंड कैच होना या कॉट बिहाइंड होते होते स्लिप में कैच जाना बहुत रेयर घटना है जो आज के दिन लेकिन घटी है।
एग्जैक्टली, बहुत मुश्किल से इस तरह हम देखते हैं, लेकिन इसका एक कारण ये भी है कि इस विकेट में रफ्तार ज्यादा है, यही कारण है कि एज बहुत मोटा लग रहा है।
This is a fast track. Naidu, और देखिए इस बार स्ट्रोक बहुत बढ़िया खेला है, लेकिन इस पर विकेट देना होगा नदीम धनौरी को। और
आउट होने के बाद उन्होंने सर झुकाया है, हालांकि शॉट में अपर कट में दम था, लेकिन कवर पॉइंट पे खिलाड़ी था। अब अफसोस करने से कुछ नहीं फायदा, क्योंकि दूध से एक बार दही बन गया तो दही से दूध नहीं बनता।
निसार मंसूरी ने उस कैच को वहां पर पूरा किया और नदीम धनौरी नहीं तय कर पाए वो दूरी, क्योंकि वहां पर खड़ा था निसार मंसूरी।
यस, अच्छी बल्लेबाजी के बाद लौटे नदीम। ये देखिए ज्यादा जगह नहीं थी, हालांकि शॉट के लिए उतनी जगह नहीं थी। Close of the body upper cut खेला था, यही कारण था कि ज्यादा ताकत भी नहीं मिली और परफेक्ट एलिवेशन नहीं मिला। बढ़िया बल्लेबाजी के बाद डकआउट लौटते हुए तालियों से उनका स्वागत किया जा रहा है।
ही वाली ना। देखिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, इस मैच के बाद आज की रात का आखिरी मैच रहेगा यूपी योद्धास और महाराष्ट्र ए एन बी वॉरियर्स। आज का जो आखिरी मुकाबला था स्केड्यूल के हिसाब से पंजाब हरियाणा शिरसाट स्पोर्ट्स और RAJASTHAN MP एमएमसीसी, ये कल दोपहर का पहला मुकाबला रहेगा।
तीन तीन बजे टॉस, साढ़े तीन बजे मैच।
तीन बजे टॉस होगा, साढ़े तीन बजे मैच की शुरुआत होगी। कल का पहला मैच, ये आज का जो आखिरी मैच है वो कल पहले खेला जाएगा। धन्यवाद। आखिरी ओवर लेकर सोहेल, यहां पर हेलीकॉप्टर शॉट, क्या स्मूथ शॉट है, लेकिन गेंद के नीचे आए।
सोहेल मर्जा,
What a catch by Bunty Patel. Bunty जिसने बजा दी खतरे की घंटी और आउट हो गए वहां पर नए बैटर। कब गए कब आए पता ही नहीं चला।
साकिर साकिर साकिर।
साकिर।
करते हैं और बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा है इस साल उनका और इसलिए और जो मुनाफ पटेल इंटरनेशनल क्रिकेटर है उनके परिवार से ताल्लुक रखते हैं। सोहेल मर्जा और उनके सामने बैटर है
इरफान।
इरफान। इरफान ने इस बार हरकत ली, हरकत में ही बरकत और गेंद को भेज दिया। चार रन के लिए लगने वाला ये शानदार शॉट।
जान हथेली पे लेके शॉट को खेला है। विकटों पे विकटें गिर रही थी सोहेल मर्जा के सामने। ये पहले ही मन बना के खेला हुआ स्ट्रोक।
वहाँ पर मर्जा के सामने अपना दर्जा दिखाते हुए बैटर इरफान और ये चार रनों की सख्त ज़रूरत थी, स्कोर हो गया चालीस और विकेटें गिरी है कुल मिलाकर छह। क्रीज के कोने से इस बार क्या बढ़िया एबी डिविलियर्स की याद ताजा करने वाला ये स्लॉग स्वीप का शॉट था। What a beautiful timing और ये चार run. I think this is one of the rarest of the rare shot.
Exactly obviously falling sweep खेला था वहाँ पर। ये देखिए कितना बिल्कुल एबी डिविलियर्स मानो ऐसा लग रहा है कि उन्होंने ही शॉट खेला हो, क्योंकि वाइडिश फाइन लेग ऊपर खड़ा था, गेंद तेज आउटफील्ड पे सरकती हुई चार run. This is the clever batting from Irfan.
वाकई में इरफान दो चौके लगा चुके हैं, टीम को पहुँचा चुके हैं चवालीस पर, छह खिलाड़ियों के नुकसान पर।
चौवालीस।
आणि त्या पोलीस चौकीच्या इथून एक त्यांचं तिथं ठेवतो टू व्हीलरवर कॅमेरा आणि
इस बार बॉल कुछ समय हवा में रही लेकिन उसका कोई खतरा नहीं होगा। एक रन ज़रूर पूरा करते हुए बैटर अनिल स्कोर आगे बढ़ता हुआ।
पैंतालीस। इरफान इरफान इरफान।
इरफान इरफान ने अब अपने निजी स्कोर को पहुँचाया नौ पर और अब स्ट्राइक पर आ चुके हैं अनिल।
माना कि विकेटें बहुत गिरी है, लेकिन 50 प्लस हुआ तो ये मैच भी रंग लाएगा।
सोहेल मर्जा और उनके सामने बैटर है अनिल। थोड़ी सी तब्दीलियाँ देख रहे हैं इस वक्त फील्डिंग की जमावट में। फ्लिक कर दिया इस बार गेंद स्ट्राइकर एंड के अंपायर के पीछे जाती हुई एक रन पूरा किया है। एक से ज़्यादा मिलना मुश्किल होगा और स्कोर अब आगे बढ़ता हुआ छियालीस पर छह विकेटों के नुकसान पर।
अरे देखने में तो ये शॉट बहुत खूबसूरत था, tucked away on the on side, all on the ground, क्या दिलकश था, लेकिन पीछे फील्डर था।
सबसे बड़ी बात एक फील्डिंग प्लान को लेकर चलने का प्रयास ज़रूर किया जा रहा है। पाँच खिलाड़ी ऑफ़ साइड पर, चार खिलाड़ी ऑन साइड पर।
और इस बार नजर हटी, दुर्घटना घटी। एक परफेक्ट यॉर्कर वहां पर सोहेल मर्जा का और उन्होंने विकेट हासिल कर लिया।
इरफान इरफान का।
इरफान का नौ रन बनाकर आउट हुए इरफान, सातवां विकेट।
देखिए विकेटों पे विकेटें गिर रहे हैं और मर्जा ने आखिरकार अपनी मर्जी बता दी। हालांकि इनके सरनेम मर्जा है, लेकिन ये फिलहाल मारजा खिलाड़ियों को एक के बाद दीगर आउट कर रहे हैं।
सातवां विकेट यहां पर लेने में कामयाब हुआ है गुजरात का संघ। बहुत अच्छी यहाँ पर टीम लेकर गुजरात की टीम भी उतरी है। देखिए बिल्कुल चैनल में बॉल को रखने का क्या फायदा होता है। जब आप चैनल में बॉल को रखते हैं तो आप वाइड बॉल नहीं करते, आप बैटर को खेलने के लिए मजबूर करते हैं। ये दो फायदे हैं। और यहाँ पर बहुत ही भव्य गेंदबाजी का प्रदर्शन दिखाते हुए सोहेल मर्जा और कुल मिलाकर पांच ओवर के मुकम्मल होने पर स्कोर हो गया छियालीस, नौ दशमलव दो सिफर का रन रेट। और अब आखिरी ओवर में ये मैच। सिद्दीक भाई, ये मैदान पर जहां छह ओवर में हम अमूमन अस्सी नब्बे की उम्मीद करते हैं, फिर पिचहत्तर सत्तर, लेकिन आज पचास से साठ के बीच के जो स्कोर रहे हैं ये बिल्कुल पहेली की तरह रहे हैं।
एग्जैक्टली मैजिक फिगर भी हम कह सकते हैं जिस तरह आपने कहा।
राजेश नायडू, नायडू के सामने बैटर हैं
अनिल।
अनिल। अनिल ने हल्के हाथों से खेल दिया है, in front of the square गेंद जा रही है और एक को दो में तब्दील करना चाह रहे थे वहां पर एक और विकेट का पतन रनआउट के रूप में। और राजस्थान मध्य प्रदेश की जो टीम है शुरुआत में अच्छा खेला, लेकिन अब पारी चरमरासी नजर आ रही है।
देखिए देखिए रन जरूर चाहिए, लेकिन रन ऐसे नहीं चाहिए कि आपके विकेट गिरे। बहरहाल आठवां विकेट गिरता हुआ, अभी भी डेथ ओवर की पांच गेंदें बची है।
अभी पटेल ने वो थ्रो किया था, देखिए किस तरह स्वयं बॉलर है इसलिए उनका जो आर्म है वो बाएं हाथ पर गेंद आई थी और अपने असली आर्म पर वो थ्रो था और वो जो अच्छा आर्म था उसने बल्लेबाज को हार्म किया और वहां पर विकेट को भेज दिया डगआउट में। नए बैटर
नवनीत।
नवनीत।
हरीश पंड्या मेरे साथ है। हरीश, ये बताइए, दूर से थ्रो पहले बाउंस पर आता है, थोड़ा फ्लैट आता है तो तेज आता है, ये जो थ्रो के डेफिनेशन है, इस गेंद के बाद आप जरूर रोशनी डालिए।
नहीं जरूर, देखिए जो विदेशी टीमें हैं वो इस तरह के बहुत कल्पकता और सर्जनशीलता के साथ काम करते हैं। आ, इस वक्त राजेश नायडू, नायडू की ये गेंद थोड़ी धीमी आई, बल्ला पहले घुमा और महाराष्ट्र में इसको कहते हैं मामा बनाना।
बिल्कुल, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, आपको नाचते नहीं आता तो आप आंगन को टेढ़ा नहीं कह सकते।
तो स्कोर अभी भी रुका हुआ है सैंतालीस पर।
सैतालीस।
आठ विकेट जा चुकी है इस बार, तेज तर्रार तीखा तेवर बताते हुए नंदुरबार के लाल तीखी मिर्ची की तरह बॉल चली गई थी विकेट कीपर के हाथों में। जिम्मी दरबार जो कि विकेट कीपर की भूमिका में दिखाई दे रहे हैं, बहुत अटैकिंग बैटर है। इस बार भी गेंद को घुमाया और वहां पर कोई जवाब नहीं है। अब रनआउट के रूप में विकेट गिरना तय है। तो विकेटें पत्तों के महल की तरह अब टूटती हुई और इसका पूरा जो नुकसान है ये राजस्थान मध्य प्रदेश टीम को हो रहा है।
सहावी.
गेंदें बची है, मतलब आपके सामने प्लेट में बादाम, पिस्ता, अखरोट, किशमिश है, चबाने के लिए दांत नहीं बचे।
बहुत सही कहा आपने। ये तो मानो ऐसे है कि महीने की आखिरी तारीख का एक घंटा उनके पास बचा है कुछ करने के लिए।
दक्षिण गुजरात और खास करके सूरत साइड की जो भाषा है बहुत इंपॉर्टेंट है और
राजेंद्र.
ऐसा बंटी जरूर कह रहे होंगे कि मैं करी लाखा आज है, मैं कर दूंगा।
हाँ राजेंद्र सिंह.
So this is the last batter Rajendra making way and with him is Ijaz.
इकडे बघ ना पोचला का.
घुमा दिया, राजेश नायडू को मिलती हुई एक और सफलता। क्या बात है, राजेश नायडू की बॉलिंग की अगर मैं बात करूं तो यहां पर ऑल आउट कर दिया है।
ऑल आउट.
राजेश नायडू ने पांच विकेट लिया, क्या चेक कर,
स्ट्रांगली खेलती मैं लंबा करूंगा, बाकी कौन क्या करता है मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता, मैं इनको कंपटीटर मानता ही नहीं.
नहीं. तीन चार तीन चार झाले रे.
एक रनआउट है ना,
दोन रनआउट आहेत.
यह सरेश आपने सही कहा, राजेश नायडू ने चार विकेटें ली, तो कुल मिलाकर, अ, रन बने
पाच पाच विकेट.
पांच विकेट पहला फाइफर।
पांच विकेट लिए, fifer first bowler who claim five wickets.
आज हमने राजेश सोरटे का मेडन, डबल विकेट मेडन देखा और अब राजेश नायडू यहां पर फाइफर लेते हुए। आज का दिन है, ये बुधवार नहीं है, राजेशवार है और एक राजेश वहां पर स्पिनर है और एक राजेश मध्यम तेज गति गेंदबाज।
Forty seven.
Yes, सैतालीस बने, अड़तालीस की चुनौती। पहले चलते हम अगले टॉस की तरफ, जहां पर, अ, कहते हैं कि हिंदी के आकाश चोपड़ा, क्योंकि लाइव चैट में लगातार ये
मोबाईल माझ्या मोबाईल
कीपर कौन था?
कहा जा रहा है कि आकाश चोपड़ा पुणे में है क्या, और उनके साथ को एंकर रेशमा मेकर। खेल की जब शुरुआत होंगी तो कमेंट्री में आपसे जुड़ेंगे, अ, सुमंता बनर्जी और उनके साथ Harshit Sharma. It's over to you Reshma and Harshit.
देखिए, मैच को शुरू किया जाएगा, टॉस जो है दूसरे ओवर में होगा, ये सूचना हमें मिली है। लेकिन Bunty Patel and team, what a side. Rajesh Naidu, Abhi Patel, Jimmy Darbar, Bunty Patel, Pradeep Patil, वाह क्या टीम बनी है गुजरात की भी। और खुशबू गुजरात की जो हम कहते हैं, हितेंद्र सिंह जाडेजा।
हरीश, जरूर प्रदीप की बात आपने निकाली, आजकल उनके बारे में लोग कहते हैं नो लुक शॉट, आप क्या कहेंगे?
નો લુક શોટ નહીં, ગુજરાતી में એક મુહાવરા है, સુરતની ઘારી ને સુરતનો લોચો, સુરતની ઘારી ને સુરતનો લોચો અને પ્રદીપ પાટીલની બેટિંગ જોવા માટે તમે પૂનામાં પહોંચો।
चलते हैं अगले इनिंग की तरफ। कमेंट्री में आजकल लाइव चैट में भी हर्षित शर्मा आपके लिए काफ़ी मैसेजेस हैं कि टू बी ऑनेस्ट लगभग 50 मैसेजेस ऐसे हैं कि क्या पुणे में आकाश चोपड़ा आए हैं। तो TennisCricket के दोस्तों ये आकाश चोपड़ा है, बहुत यंग है, बहुत लंबा सफ़र है इनके पास, हमारी शुभकामनाएं भी हैं, go ahead keep it up. और उनका साथ देने के लिए कमेंट्री में आइए इस इंडिया कप में दो बेहतरीन आवाज, आदोड़े सर और, अ, TennisCricket के आकाश चोपड़ा, हर्षित शर्मा।
तो एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद कहते हैं सिद्दीकी साहब का। बहुत ही लाजवाब अंदाज में उन्होंने हरीश पंड्या साहब के साथ कमेंट्री व्यर्थ की है और व्यर्थ में हमें बताया है बहुत सारी बातें। और सीधा ले चलते हैं एक बार फिर से एक और बड़े मुकाबले की तरफ। पहला ये दिन है इंडिया कप, इतिहास रच रहा है, इतिहास रचा जा रहा है। पुणे का सिंगल इंस्टीट्यूट का एक शानदार सा मैदान और पहले बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान, जो धोरारी धरती जिसे आप कहते हैं, एमपी के साथ मिलकर उन्होंने एक अच्छा स्कोर लगाने का किया है प्रयास। जरूर गेंदबाजी में जिस प्रकार से गुजरात की ये टीम ने दिखलाया है कि बड़ी ही शानदार क्रम के लिए वो जाने जाते हैं। बट आइए, गुजरात हो या फिर हो कुछ बड़े-बड़े नाम जिन्होंने बहुत सारे स्टेट्स में, 9 से ज्यादा स्टेट्स में कमाल मचाया है, धमाल मचाया है, हमारे साथ मौजूद हैं the very promising Prashant Dawde साहब। आपका स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं इन the com box.
शुक्रिया हर्षित। और बिल्कुल इस वक्त एक बहुत बड़ा मुकाबला बीच मैदान पर है और जिसमें बट टोटल इतना बड़ा नहीं है, लेकिन मैच में मजा आएगा क्योंकि दोनों तरफ आज अगर देखें तो गेंदबाजी बहुत ही बढ़िया है।
राजस्थान एमसीसी संबलपुर बालाजी गुजरात के बीच ये मुकाबला। टोटल की बात करें तो लक्ष्य की बात करें तो बिल्कुल इस वक्त 48 रनों का लक्ष्य और बहुत बढ़िया गेंदबाजी रही है राजेश नायडू द्वारा, जिन्होंने प्रभावित किया। क्या जबरदस्त गेंदबाजी की। आज के टूर्नामेंट में दो राजेश चमके हैं, जिसमें राजेश सोटे का कमाल रहा, मेडन विकेट ओवर बहुत अच्छा हुआ इनका प्रदर्शन। ये इसीलिए जाने जाते हैं, बहुत बड़े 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 टूर्नामेंट में मेडन ओवर डालना जानते हैं, खास करके राजेश सोटे और राजेश नायडू ने आज पांच विकेट का हॉल। मतलब ये कहा जाएगा कि यहाँ गेंदबाज का जो अगर जिस तरह से उन्होंने जलवा दिखाया और बढ़िया तरीके से गेंदबाजी की, बल्लेबाजों के ऊपर हावी होकर गेंदबाजी की, तो बल्लेबाजों की बहुत परेशानियों को एक बार फिर सामना करना पड़ा। और ये जो मैच है टोटल बड़ा नहीं लेकिन बैटल बड़ा होगा।
जी, बैटल बहुत बड़ा होगा, बिल्कुल सही शब्दों को आपने चयन किया है प्रशांत साहब, और इसी शब्दों को खेलने के लिए आप जाने जाते हैं। बट बिल्कुल आपने सही कहा, क्या गेंदबाजी की है राजेश नायडू ने, एक अद्भुत अंदाज में खेल का प्रदर्शन कर कर दिखलाया। और पांच विकेट लेना छह ओवर के मुकाबलों में कभी भी आसान नहीं होता है, और आसान वो मंजर नहीं रहा था TennisCricket.in के लिए जब उन्होंने शुरुआत की थी। एक महाराष्ट्र के रिलेटेड बात कर लेते हैं, जब उन्होंने एक यूट्यूब पर लाइव करना शुरू किया, बहुत सारे उनके सामने हर्डल्स आए, बट हर्डल्स को एक तरफ करते हुए बहुत अच्छे अंदाज में शुरुआत करी और एक ऐसी मुहिम आज लगा दी है जहां पर tenniscricket.in के पास 16 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर, बहुत अच्छी रीच, मिलियन व्यूज हैं। उन सभी का हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं, संतोष नानेकर का हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं और उनकी पूरी टीम, क्योंकि कहते हैं team work is the dream work.
You are absolutely right. और एक बार फिर बीच मैदान की तरफ भी जाते हैं, बारी बारी हम एक बार फिर इस मैच का आंखों देखा हाल सुनाने के लिए तैयार। मैं हूं प्रशांत, मेरे साथ हर्षित। गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज बिल्कुल इस वक्त तैयार हैं। राजू गेंदबाजी करेंगे। स्ट्राइकर पर बल्लेबाज की बात करें तो जिमी दरबार और जिग्नेश पटेल। जेनी टप्पा खाने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई, बैकफुट पर चले गए, रक्षात्मक तरीके से खेलना चाहते थे लेकिन अच्छी गेंद है। इस विकेट पर जान है, इस विकेट पर हर्षित जान है। अगर सही ठिकाने में गेंदबाजी करते तो मदद मिल रही है, थोड़ा सा जो घास है इसका फायदा मिल रहा है। अच्छी गेंद थी और सटीक लाइन पर गेंद थी, उसका फायदा मिला।
जी हाँ, बिल्कुल मिलेगा। इस विकेट पर अगर आप अच्छी लाइन और लेंथ के साथ गेंदबाजी करेंगे, सटीकता के साथ, आपको फायदा बिल्कुल मिलेगा। अगली गेंद एक बार फिर से शॉर्ट ऑफ लेंथ ये गेंद थी, पुल किया डीप मिड विकेट दिशा में, दो वहां पर क्षेत्र रक्षक मौजूद हैं। अच्छा फील्डिंग का एफर्ट और थ्रो देखिए कितना स्ट्रॉन्ग आर्म है। टेनिस बॉल को इतना दूर थ्रो करना प्रशांत जी इतना आसान नहीं होता है।
और ये जो बाउंड्री खास करके जो डीप मिड विकेट और काउ कॉर्नर का जो क्षेत्र है उसमें अगर आप गेंद को खेलते हैं तो बहुत लंबी बाउंड्री है, वहां से थ्रो करना इतना आसान नहीं है। लेकिन अच्छी बात क्या है, बल्ले को एक बार फिर बल्ले के बीचों बीच खेलते हुए मिड विकेट क्षेत्र में एक अच्छा स्ट्रोक खेल दिया था बल्लेबाज जिमी ने। स्कोर की बात करें तो रन संख्या अब दो रन बगैर किसी नुकसान के। मुकाबले की बात करें तो बिल्कुल एक बड़ा मुकाबला बीच मैदान पर राजस्थान और गुजरात के बीच।
जी हाँ, राजस्थान और मध्य प्रदेश की ये टीम और ऐसे वो कैचेस अगर छूटते हुए नजर आएंगे तो बड़ा मुश्किल रहेगा। राजू की एक बहुत अच्छी गेंद थी, बाहरी किनारा था, विकेट कीपर के दस्तानों के बड़े करीब से ये गेंद छिटकर निकला और उसके बाद मिलता हुआ जो नहीं होना चाहिए था।
हम्म, नहीं होना चाहिए था, लेकिन क्रिकेट तो यही का एक बार फिर इसी तरह का खेल है ना। एक बार फिर हम चाहते हैं कि नहीं होना चाहिए, लेकिन वही होता है। जैसा हाँ, जैसा हम सोचते हैं वैसा नहीं होता है।
अनिश्चितताओं का खेल।
जहां हमारी सोच खत्म होती है वहां से क्रिकेट शुरू हो जाती है।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल आपने सही कहा प्रशांत जी, बट ऐसे कैचेस पकड़ने पड़ेंगे। राजस्थान एमपी की टीम को अगर इस मुकाबले में वापस आना है और चाहना है शुरुआत में विकेट, तो आपको ऐसे कैचेस पकड़ने पड़ेंगे।
बिल्कुल कैचेस तो पकड़ने पड़ेंगे, लेकिन कैच छूटा है। अच्छी गेंद थी, ऑन साइड पर खेलना चाहते थे लेकिन फुटवर्क नहीं था, खड़े खड़े ऑन साइड पर खेलने का प्रयास, बल्ले का अंदरूनी किनारा, विकेट कीपर ने अपना काम पूरा किया, तो रन बनाने का कोई अवसर नहीं है। बहुत अच्छी गेंद थी। स्कोर की बात करें तो रन संख्या अब फ-, फिलहाल 6 रन। गिरीश हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इस टूर्नामेंट के दास्तान अपने कलमों से लिख रहे हैं।
जी, बहुत ही बेहतरीन कार्य यहाँ पर स्कोरिंग में और स्टेट्स टीम जो हमारे साथ मौजूद है उन सभी का हम धन्यवाद कहते हैं। संदेश हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं बतौर स्टैटिशियन। इस बार पॉइंट की दिशा में कड़कड़ाता हुआ शॉट है, ये तमाचा सा चढ़ा है आउटसाइड the off stump. आप इस बल्लेबाज को रूम दे नहीं सकते। जिमी और जिनेश की ये जोड़ी एक नई जबरदस्त दास्तान लिख सकती है।
जगह बनती नहीं, बनानी पड़ती है। थोड़ा पीछे चले गए, एक बार फिर करारा प्रहार, गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर, मिलेंगे रन 4 तो बेड़ा होगा पार। कमाल कर रहे हैं मैदान के अंदर जिमी दरबार। अच्छा स्ट्रोक था और ये एनबी चौका इंपॉर्टेंट स्ट्रोक है, बहुत बढ़िया तरीके से प्रेशर रिलीज करने वाला चौका बल्लेबाज जिमी दरबार के बल्ले से। डबल फिगर में स्कोर जाता हुआ, स्कोर की बात करें तो 10 रन, ओवर पहला प्रगति पर।
और पावर प्ले के ओवर्स इसलिए आप बहुत इंपॉर्टेंट कहते हैं। इस बार फिर से गुड लेंथ का गेंद, हिटिंग the rib के जो लाइन होती है, लेंथ होती है, उस पर डालने का प्रयास था, पर एक अच्छा सिंगल। और प्रशांत जी, क्योंकि आप बहुत 25 सालों से लगभग क्रिकेट से जुड़े हुए हैं और लगातार अपनी दास्ताएं सुनाई है आपने, बहुत ही मधुर वाणी है आपकी। सिंगल्स किसी भी फॉर्मेट ऑफ the game हो, सिंगल सबसे ज्यादा जरूरी होता है क्योंकि उससे स्ट्राइक रोटेट होती है। आप क्या इस पर बातें बताना चाहेंगे और कैसे आप अपनी छवि दिखाना चाहेंगे इस पर?
बिल्कुल इसके ऊपर चर्चा होगी। पहले ओवर के बाद रन संख्या कुल मिलाकर अगर देखें तो 11 रन नेल्सन आंकड़ा आया है, तो शुरुआत बहुत अच्छी हुई है बल्लेबाजों के लिए। तो नेल्सन आंकड़े के बाद एक बार फिर आपने जो सवाल पूछा था, क्रिकेट में देखिए लाइफ लाइन कहा जाता है, सिंगल को लाइफ लाइन कहा जाता है। मैंने एक विश्लेषण देखा था विराट कोहली के बारे में, उनको महान कहा जाता है, चौके छक्के लगाते हैं, बिल्कुल वो एक बार फिर बड़ी बात है, लेकिन सिंगल को डबल में कन्वर्ट करते हैं, सिंगल नहीं भूलते, डबल को नहीं भूलते, इसीलिए देखिए सिंगल और डबल बहुत मायने रखता है। तो इस ओवर में चौका भी आया, सिंगल भी आए, कुछ अच्छी गेंदबाजी भी हुई, लेकिन फिलहाल क्रिकेट के लिए मेरे हिसाब से अच्छा ओवर था, स्टार्ट बल्लेबाजों का बेहतरीन हुआ है।
जी हाँ, बिल्कुल एक अच्छी शुरुआत हुई है बल्लेबाजों की, बट राजस्थान, क्योंकि मैं भी राजस्थान से हूँ, बताऊँ तो अजमेर से खिलाड़ी यहाँ पर खेल रहे हैं। झुंझुनू जो कि एक बहुत ही पावन धरा है, अजमेर दरगाह शरीफ के लिए वो जाना जाता है, और हमारे नदीम धनूरी जो कि एक बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ियों में से एक हैं। विश्व, विश्व भर में लगातार TennisBallCricket में इन्होंने अपना नाम ऊँचा किया है और बहुत बड़े बड़े टूर्नामेंट्स, जब हम राजस्थान की बात करते हैं, पूरावर जैसे टूर्नामेंट हो या फिर अलग अलग भांति के टूर्नामेंट, बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो उभरते हुए टेनिस सितारे आ रहे हैं राजस्थान और मध्य प्रदेश से।
अब बिल्कुल दूसरी तरफ हितेंद्र जडेजा जैसे खिलाड़ी है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रदीप पाटिल के ऊपर निगाह रहेगी, जिमी दरबार जैसे खिलाड़ी है, दीपक गढ़वी जैसे खिलाड़ी है, बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। ओ, वो टप्पा खाने के बाद देखिए थोड़ा सा गेंद हरकत करते हुए रक्षात्मक तरीके से गेंद को खेल दिया, रन तो नहीं मिलेगा, लेकिन ये बिंदी गेंदें बिल्कुल एक बार फिर बल्लेबाज के ऊपर प्रेशर बना सकती है, क्योंकि पहले ओवर में बल्लेबाजों ने अच्छा स्टार्ट किया, यहाँ से जितनी बिंदी गेंदें आएगी प्रेशर बल्लेबाज की तरफ जाएगा।
और इस shorter format of the game में हमेशा ये होता है कि हर एक गेंद आपके लिए पर्टिकुलर इवेंट बन जाता है और जो हो चुका है उसे भूलना चाहेंगे। यहाँ पर गेंदबाजी अटैक पर एक बार पुनः इरफान लेकर आते हुए अपने लंबे लंबे कदमों के साथ। अगला गेंद शॉर्ट ऑफ लेंथ फील्डर वहाँ पर मौजूद है, शॉर्ट फाइन लेग पर फील्डर, थोड़ा सा फंबल हुआ है, क्या एक सिंगल मिल जाएगा? यहाँ पर एक सिंगल के साथ स्ट्राइक होती हुई रोटेट।
हर्षित देखिए डूबते को तिनके का सहारा, उसी तरह से गेंदबाज को फील्डर का सहारा होना बहुत जरूरी है। अच्छी गेंद थी, पटकी में गेंद एक बार फिर बहुत तेजी के साथ सर की तरफ आई, हुक स्ट्रोक खेलना तो चाहते थे लेकिन उतनी जगह नहीं मिली और स्क्वायर लेग पर जो खिलाड़ी थे अगर वो बेहतर फील्डिंग करते तो गेंदबाज का कॉन्फिडेंस और बढ़ता। बिंदी गेंद थी, उसके बाद में थोड़ी खराब फील्डिंग। स्कोर की बात करें तो रन संख्या बारह रन, ट्वेल्व ऑन द बोर्ड, जीतने के लिए अड़तालीस रनों की जरूरत है। यहाँ से विकेट की तलाश रहेगी, विकेट नहीं मिलेगा तो बैटिंग में बहुत गहराई है, बहुत अच्छी क्रिकेट मैदान के अंदर बल्लेबाजों द्वारा हो रही है।
हम्म। और ये मनमोहक व्यू देखिए आप, मनमोहक व्यू है यहाँ पर ग्राउंड का। अगर आप व्यू देखें तो इस ड्रोन शॉट से जो हमें नजर आया, बहुत ही बढ़िया ड्रोन शॉट था। और मैं निवेदन करूँगा हमारे डायरेक्टर साहब से, बिल्कुल ये देखिए, ध्यान देखिएगा प्रया-, प्रशांत जी, कितना खूबसूरत सा ये मैदान है, सिंगल इंस्टीट्यूट का ये मैदान, और सिर्फ तीन दिन की कारीगरी है ये। मैं तारीफ करता हूँ पूरे एनबी स्पोर्ट्स फाउंडेशन की, TennisCricket.in की और जेवीए ब्रदर्स की, जिस तरह से इन्होंने एसोसिएशन में आकर ये कार्य किया है और इस मैदान को जन्नत बना दिया है पुणे की, काबिल तारीफ है। सिर्फ तीन दिन की मेहनत है।
टप्पा खाने के बाद उछाल बिल्कुल इस वक्त बढ़िया गेंदबाजी, खास करके तारीफ करने होगी यहाँ इरफान की। इस मुकाबले में वो ध्यान डाल रहे हैं, पहले ओवर में प्रेशर है, पहले ओवर में ग्यारह रन आए और उसके बाद में कमबैक करना चाहते तो द-, लगातार आठ गेंदों के बाद, आठ गेंदों के बाद बिल्कुल वो बिंदी गेंद आई। अब जाकर वो बिंदी गेंद आ रही है, उसका मतलब गेंदबाज ने माहौल बनाया है, अपनी बॉलिंग मार्क पर तैयार।
ओ, छोटी गेंद ऑनसाइड पर पुल किया खूबसूरती के साथ, गेंद बाउंड्री की तरफ जा रही है। अंपायर का क्या फैसला, गेंद बिल्कुल बाउंड्री की तरफ जाते हुए, गेंद है कमजोर, बल्लेबाज ने लगा है जोर और ये लगा NV four, beautiful shot,
absolutely stunner shot यहां पर। जैसे इस बल्लेबाज को हाथ खोलने का मौका मिलता है, बाहुबल का उपयोग करता है, बाजू बल का ही उपयोग करता है खिलाड़ी। लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है और जानते थे डीप मिड विकेट पर कोई फील्डर वहां पर मौजूद नहीं है। बहुत ही आकर्षक शॉट था वहां पर और इसी तरह से यहां पर ये मुकाबला अगर आगे चलेगा, जो प्रेशर की आप बात कर रहे थे इरफान ने बनाया था, बट यहां देखिए मौका मिला हाथ खोलने का और उसके बाद ये बल्लेबाज चूकते नहीं है।
जिनेश ने बहुत ही खूबसूरत स्ट्रोक खेल दिया, टाइमिंग बहुत ही बेहतरीन। एक बार फिर छोटी गेंद थी, इतनी छोटी गेंदबाजी खास करके जिनेश के लिए आप नहीं कर सकते। दो गेंदें बहुत अच्छी थी, बढ़िया गेंदबाजी हुई थी। अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट मैच। हम्म, यहाँ एक बार फिर छोटी गेंद थी लेकिन हटके खेलने का कुछ अलग करने का प्रयास किया गया था। अर्चित, मैं आपकी तरफ बिल्कुल आऊंगा। उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र, मैं आपको विनती कर रहा हूं दोनों कप्तानों को आप तैयार रहे टॉस के लिए, क्योंकि दो ओवर के बाद वो टॉस होने वाला था। लेकिन ये देखिए आजकल फैंसी स्ट्रोक खेलने की कोशिश होती है अर्चित, यहाँ मेरे हिसाब से एक अच्छा स्ट्रोक खेला था, उसके बाद में ये खराब शॉट था, शॉट सिलेक्शन अच्छा नहीं था।
जी हाँ बिल्कुल, शॉट सिलेक्शन यहाँ इसकी आवश्यकता नहीं थी। पिछला शॉट आपने तकनीक से खेला था, पर दो ओवर की अब समाप्ति हो जाएगी। दो ओवर की समाप्ति के पश्चात 16 पर पहुंचा है टीम का स्कोर और यहां पर जिमी और जिनेश बहुत जबरदस्त साझेदारी बना रहे हैं। और साथ ही साथ हमने tenniscricket.in को धन्यवाद दिया था, नीलेश भिंताड़े फाउंडेशन को हम तहे दिल से धन्यवाद देना चाहेंगे, जीवीए ब्रदर्स मिस्टर विजय अग्रवाल साहब को हम धन्यवाद देते हैं। और जो हमारे डायरेक्टर हैं मिस्टर संतोष नानेकर, उनके बारे में भी जो कहा जाए, जिस तरह से एक यंग एंटरप्रेन्योर और जिस तरह से उनमें एक ललक है जो वो आगे बढ़ाते हैं अपनी पूरी ब्रॉडकास्टिंग टीम को, उतने ही पार्टनर मानते हैं। एक होता है कि हम एक लीडर के तौर पर कार्य करें और उनमें एक परफेक्ट लीडर कार्य आता है। और ये पूना का एक खूबसूरत सा शहर, जी हाँ पुणे का एक खूबसूरत सा शहर और उसी के मध्य में सिंहगढ़ इंस्टीट्यूट के मध्य ये सिंहगढ़ का एक खूबसूरत सा मैदान। प्रशांत जी क्या कहेंगे, आपकी वाणी में सुनते हैं आपसे।
सिंहगढ़ है और सिंहगढ़ इंस्टीट्यूट, उनका भी आभार प्रकट करना चाहेंगे जिस तरह से ये ग्राउंड आपके लिए बिल्कुल मिला है। और क्या दृश्य था, अद्भुत दृश्य था। Neat and clean live telecast, Santosh Nanekar tenniscricket.in की टीम, अलग सोच, अलग उम्मीद, अलग प्लेटफॉर्म और अब नई सोच के साथ स्टेट लेवल के जो खिलाड़ी, मतलब स्टेट की एक टीम के साथ यहाँ खेलने का मौका मिल रहा है। आने वाले दिनों में इनके मन में बहुत सारी चीजें हैं, एक एक चीज वो लेके आ रहे हैं, बहुत बड़ी उपलब्धि।
जी
ओ, टप्पा खाने के बाद गेंद अगर देखें तो थोड़ी नीचे रही है, ऑनसाइड पर खेलना चाहते हैं। ये अच्छी गेंद है गेंदबाज द्वारा, बिंदी गेंद के साथ स्टार्ट किया है।
साकिब गेंदबाजी करने के लिए स्कोर की बात करें तो रन संख्या 16 सोलह रन बगैर किसी नुकसान के।
तो साकिब खान अब ब्रेक थ्रू चाहिए यहाँ पर। राजस्थान और एमपी की टीम को यहाँ से ब्रेक थ्रू चाहिए। एक अच्छी गेंद थी वहाँ पर साकिब की पिछली। अगली गेंद लेफ़्ट आर्म ओवर विकेट के साथ फिर से थोड़ा सा लेंथ बॉल था, गुड लेंथ पर डालने का प्रयास। डीप मिड विकेट फील्डर पीछे मौजूद हैं। अगर आइए थोड़ा सा फील्डिंग पोजीशन पर अगर हम नजरें जमाएँ, एक डीप मिड विकेट, एक लॉन्ग ऑन पीछे की तरफ़ मौजूद है। अब मिड ऑफ़ को ऊपर बुलाया है और वहीं पर क्योंकि शायद अब एक लेफ़्ट हैंड बल्लेबाज आपको नज़र आएँगे, इसलिए उनके लिए वहाँ पर दो फील्डर्स ऑन साइड में पीछे होंगे। थर्ड मैन फाइन लेग ज़्यादा बदलाव उसमें नहीं है।
देखिए, एक खिलाड़ी बिल्कुल वो दायरे के अंदर लेके आए हैं। फील्डिंग में थोड़ा सा बदलाव किया गया है। गेंदबाजी करने के लिए साकिब और स्ट्राइकर पर बल्लेबाज एक चौकी की मदद से चार पर खेल रहे हैं जिनेश। प्रारंभिक जोड़ी मैदान के अंदर जिमी और जिनेश। जीतना बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक तरफ़ विकेट की तलाश रहेगी। पहले दो ओवर में बेहतरीन बल्लेबाजी हुई है। साकिब की अगली गेंद। ओ अक्रॉस करने की कोशिश, हर्षित।
ओ
बहुत अच्छी गेंद थी, फुल लेन ब्रॉकल में अंदर टोस। गेंद बिल्कुल बल्ले को लगी है, लेकिन बल्ले के बीचों बीच नहीं है। इस तरह से आपको एक बार फिर प्रेशर बनाना है। इंपॉर्टेंट अच्छा स्पेल बिल्कुल ही ये, और स्टार्ट अच्छा हुआ है। बहुत बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं।
जी हाँ, दुबई बुक डॉट कॉम यहाँ पर जो प्रेजेंस यहाँ पर चल रहा है इंडिया कप, इसमें बेहतरीन खेल का प्रदर्शन आपको नजर आ रहा है और एक अच्छी यॉर्कर थी। ये देखना होगा नदीम किस तरह से कप्तानी करते हैं, क्योंकि एक बहुत अच्छे कप्तान है, देश विदेश में हमने उन्हें खेलते हुए देखा, एक बहुत ही बढ़िया इंसान भी है, मेरे बहुत अच्छे मित्र भी हैं।
रुक गए रुक गए इस वक्त गेंदबाज। पहले बल्लेबाज रुक गए हैं, हमारी साँसें भी गले में अटकी हुई हैं। ये मुकाबला कौन जीतेगा? विकेट की तलाश में गेंदबाज। ओ टिप्पा बिल्कुल थोड़ा सॉफ्ट के बाहर ऑन साइड पर गेंद को खेल दिया। खिलाड़ी बाउंड्री पर तैनात है, बहुत तेज़ी के साथ गेंद की तरफ़ आए, गेंद को रोक लिया, लेकिन एक रन आप नहीं बचा सकते। सिंगल के साथ स्कोर बिल्कुल आगे बढ़ता हुआ 19 रन बगैर किसी नुकसान के। अर्जित पहले विकेट के लिए एक अच्छी साझेदारी बीच मैदान पर पनप रही है।
जी एक बहुत अच्छी साझेदारी है और मैं कहूँगा कि जिस तरह से हमारे शरीर में वो हार्ट की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, वैसे यहाँ पर ये बिल्कुल हार्ट भी दहला रही है राजस्थान एमपी की टीम की। विकेट चाहिए पहला यहाँ पर, और कभी-कभी आप बहुत ज्यादा डेस्परेट हो जाते हैं विकेट के लिए, पर छह ओवर के फॉर्मेट में डॉट बॉल्स वो कार्य करती है। तो यहाँ फोकस करना चाहिए। बहुत अच्छी लाइन पर क्या रन आउट का मौका होगा, डायरेक्टेड आर ऑलवेज डेंजरस, पर क्या शायद बल्लेबाज पहुँच चुके हैं। क्या वो जो यहाँ पर हेल्दी लाइनअप है वो बता रहा है कि हो सकता है कि पहला विकेट भी मिल जाए।
विकेट की तलाश में तो है बिल्कुल, लेकिन तालमेल में क्या कमी आई वो देखना बहुत ज़रूरी। अभी फ़िलहाल गेंद की लाइन देखिए, गेंद की दिशा देखे, एक बार फिर स्टंप के अंदर गेंदबाजी, दो मीटर के अंदर गेंदबाजी कर रहे हैं ताकि बल्लेबाज को अपने बाजू खोलने का मौका नहीं मिले। बहुत बढ़िया गेंदबाजी, सटीक यॉर्कर कर रहे हैं। अब जाकर क्या विकेट मिला या नहीं मिलना मिला है वो देखना बहुत जरूरी। थर्ड अंपायर थोड़ा बिज़ी रहे हैं आज, पूरे दिन में बिज़ी रहे हैं। और मैं एक बार फिर आपको एक सवाल पूछना चाहूंगा। TennisCricket.in के माध्यम से बहुत अच्छा टूर्नामेंट है, Dubai book present India cup, एक बहुत बड़ा, एक बहुत अलग सोच के साथ ये टूर्नामेंट का आयोजन हुआ है। लेकिन जब आप पहली बार
चेक।
Thank you so much commentary panel. नमस्कार, आदाब, केम छो, कसे काय, और फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है Dubai Book presents India Cup 2023। Next match between Maharashtra A versus UP Yoddha. दोन्ही टीम्सच्या कॅप्टन्सना रिक्वेस्ट असेल आमच्यासोबत टॉससाठी जॉईन व्हायचंय. सोबतच आपल्यासोबत जॉईन होणार आहेत माननीय रोहित रोहन दादा करंजकर आणि माननीय चंदू शेट्टे गोगावले. मी विनंती करेन चंदू शेठ गोगावले, मी विनंती करेन दोन्ही मान्यवरांना की आमच्यासोबत जॉईन व्हायचंय. अ व्हेरी वॉर्म welcome. मान्यवरांचे मनापासून आभार इथे आल्याबद्दल. सर, सो दोन्ही टीम्सच्या कॅप्टन्सना टॉस कॉईन दाखवू इच्छिते. कॉईनच्या एका साईडला आपण पाहू शकता tenniscricket.in आणि कॉईनच्या दुसऱ्या साईडला आपण पाहू शकता India cup. Sir, UP योद्धाचा call आहे. Sir, please do the honour. India Cup is the call and it's India Cup. Thank you so much. दोन्ही मान्यवरांचे मनापासून आभार, धन्यवाद. So we don't have much time, तर अ, फटाक से बता दीजिए क्या लेने का डिसीजन होगा.
हम लोग बॉलिंग करेंगे पहले।
Bowl first. Thank you so much. So ladies and gentlemen, news from the toss box. UP Yoddha won the toss and choose to bowl first. जरूर देखेंगे किसकी होती है जीत, किसकी होती है और थोड़ी देर बाद. Till then, over to you, commentary box.
शुक्रिया। बिल्कुल इस वक्त अगर देखें तो एक हल्की सी स्माइल और टॉस की कहानी की अगर बात करें तो टॉस यूपी योद्धा ने जीता और बिल्कुल इंटरेस्टिंग मैच है। महाराष्ट्र के खिलाफ वो खेलेंगे एनपी वॉरियर्स की टीम। और अब जाकर चलते हैं मैच की तरफ। गेंद और बल्ले के बीच छिड़ी है जंग, चढ़ा है क्रिकेट का रंग, रंग में भंग, विकेट गिर चुका है। थोड़ी तालमेल में कमी, बल्लेबाज की बिल्कुल गलती है, ये रन बन सकता था।
जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर ये रन होना चाहिए था और इसलिए कहते हैं ना कि क्रिकेट में अगर आप कभी भी कैजुअल हो जाते हैं तो आप वो कैजुअलिटी में तब्दील कर देते हैं वहाँ पर। और बल्ला जो था वहाँ पर शायद पूरा ड्रैग करना चाहिए था। जितने भी युवा हैं जो हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, उन्हें एक बार हम फिर से इसके माध्यम से बताना चाहेंगे कि यहाँ पर बैट ड्रैगिंग किसी भी फॉर्मेट, किसी भी बॉल बेहद जरूरी होता है। पर विकेट मिला है RAJASTHAN MP के खिलाड़ी और उनके सभी दर्शक काफी खुश होंगे। क्या ये मैच में बदलाव हो सकता है इस विकेट के साथ? अगली गेंद की तरफ एक बार पुनः थोड़ा सा ऑन साइड पे डालने का प्रयास, खिलाड़ियों का बेहद अच्छा इस्तेमाल करते हैं। फाइन लेग की दिशा में और डीप स्क्वायर लेग की दिशा में खेला है। आज फील्डिंग में थोड़ी सी ऊपर नीचे क्रम चला है, थोड़ा सा गर्मी गर्मा आपको नजर आया है, बट एक अच्छा सिंगल के साथ रोटेशन कहेंगे, डबल आ चुका है।
और जिनके बारे में चर्चा हो रही, खास करके प्रदीप पाटिल बीच मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए आए तो इस सीजन में सबसे बेहतरीन बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाज बीच मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए, इनके ऊपर निगाह रहेगी। स्कोर की तरफ एक बार फिर बढ़ते हैं। ओवर तीसरा, रन संख्या कुल मिलाकर 21 रन जीतने के लिए 48 रनों की जरूरत है, लेकिन तीन ओवर की कहानी देके हर्षित मैच दोनों तरफ बना हुआ है। एक विकेट जरूर है, एक विकेट से एक बार फिर क्या कहानी, कहानी में पलट और आएगा वो देखना बहुत जरूरी है। राजस्थान के लिए वो विकेट चाहिए था, गुजरात इनके लिए मंत्रा क्या रहेगा? Crick crick cricket, don't throw wicket. आपको विकेट नहीं खोना है। यहां से संयम का बात किसका टूटेगा वो देखना बहुत जरूरी।
जी हाँ, संयम का बांध नहीं तोड़ना है, धैर्य से खेलना है, आपको आपके टेम्परामेंट के साथ खेलना है और कोशिश करनी है कि बस जी जान से इस मुकाबले को खेलें और पहला मुकाबला एंजॉय कीजिए यहाँ पर। और एंजॉय हमारे बहुत सारे साथी भी कर रहे हैं और करे भी क्यों ना, Dubai book presents India cup है, सीजन नंबर पहला है। हमारे पावर्ड बाय पार्टनर है ग्लोबल गेमिंग किट पार्टनर है Virat apparels, man of the series partner है हमारे एक Veera builder, supported by Akshay Chaitanya, associate sponsor Oxyrich, exclusive man of the match partner star punter. गेंदबाजी क्रम पर ये अजमेर एक्सप्रेस और राजस्थान एक्सप्रेस के नाम से जाने जाता है ये खिलाड़ी, बड़े अच्छे खिलाड़ी हैं। एजाज पटेल कैसी अब गेंदबाजी करेंगे अपने क्रम के लिए। विकेट्स का सिलसिला हमेशा ये बनाता है खिलाड़ी। और ओवरऑल जो स्कोर है एक बार फिर से साझा करते हैं, तीन ओवर के पश्चात स्कोर पहुंचा है इक्कीस रन एक विकेट के नुकसान के बाद। प्रशांत जी तीन ओवर हुए, तीन ओवर बचे, मैं कहूंगा ये मुकाबला थ्रिल जाएगा, अंतिम ओवर तक जाएगा, हो सकता है अंतिम दो गेंदों तक भी जाए।
बिल्कुल सही है, अभी तक अगर देखें तो बहुत ही बेहतरीन ये मुकाबला है। तीन ओवर के बाद 21 और टप्पा खाने के बाद गेंद थोड़ी अंदर आई, ऑन साइड पर खेलना चाहते थे, सेलिब्रेशन करते हुए खास करके विकेट कीपर, और इसी बीच हर्षित रन लिया गया। एक एक रन बहुत मा-, मायने रखता है, इंपॉर्टेंट है। <laughs> थोड़ी गलती हुई है और उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आने वाली एक एक गेंद जो है ना इवेंट के बराबर हो जाएगी।
ठीक, और ये वो मुझे थोड़ा सेलिब्रेशन संदीप शर्मा की याद दिला गया। अगर आपको याद हो राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला था सनराइजर्स हैदराबाद के विरुद्ध और वहां पर संदीप शर्मा ने पहले वो भगवान को धन्यवाद कर दिया था, पर उसके बाद पता चला कि चलिए किस्मत में कुछ और है। पर ये बात यहां कहीं भी रिलेट नहीं होती है। शायद विकेट कीपर को लगा कि उन्होंने एक अच्छा कैच पकड़ा, एक अच्छा सेलिब्रेट किया है। बट इस नियम के बारे में बात करें तो जब उन्होंने गेंद को हवा में उछाला, अगर उससे पहले कुछ सेकंड्स तक उन्होंने होल्ड किया था तो जरूर वहां पर ये कार्य सिंगल नहीं मिलेगा, और अगर वहां पर उन्होंने तुरंत गेंद को हवा में फेंक दिया था तो वो सिंगल वहां से लाजमी है।
दूसरी बात, क्या गेंद बल्ले को लगे वो भी देखना चाह एक बार फिर चाहेंगे तीसरे अंपायर, और इसीलिए देखिए कुछ देर के लिए खेल रुका हुआ था। इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग है। एवरी लिटिल थिंग काउंट इनका संकट के समय में हर छोटी चीज बिल्कुल काउंट हो जाएगी। तो आने वाली एक एक गेंद मैं बार बार एक बार हर्षित दोहराऊं, इवेंट के बराबर है। इंडिया कप आप खेल रहे हैं, स्टेट के लिए आप खेल रहे हैं, तो हर मैच में हर टीम के लिए, हर खिलाड़ी के लिए यह आने वाला पल बहुत महत्वपूर्ण साबित हो जाएगा।
जी, और हर एक एक मुकाबला बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक एक मैच, चाहे वो लीग मैच हो और किसी भी ग्रुप से आप खेल रहे हो, अभी तो छह ओवर फॉर्मेट पहला मुकाबला आप खेल रहे हैं, आप फिर भी थोड़ा सा पर समय ले सकते हैं किस प्रकार से आप शुरू करेंगे। पर एक बहुत ही बढ़िया अनुसरण है यहाँ पर, एक बहुत ही बढ़िया माहौल है, परफेक्ट एनवायरनमेंट।
गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज तैयार। पटकी गेंद टपा खाने के बाद उछाल था, गेंद के नीचे विकेट कीपर और बाहरी किनारा विकेट कीपर का सहारा, बल्लेबाज बिल्कुल बेसहारा, विकेट की जरूरत है, वो विकेट मिलता हुआ खास करके गेंदबाज बीच मैदान पर एजाज पटेल। जब एजाज पटेल मैदान के अंदर आते हैं, जब आते हैं एजाज पटेल तो बल्लेबाज हो जाते हैं फेल।
जी हाँ, वहाँ पर यहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ पर बाहर जाना पड़ेगा बल्लेबाज को। और तारीफ काबिल गेंद थी, पिछले गेंद पर भी एक मौका बन रहा था, वहाँ पर विकेट कीपर ने अच्छा कैच पकड़ा था, पर इस बार विकेट कीपर ने अपने पेशेंस के साथ, धैर्य के साथ गेंद को अपने पास आने दिया, एक अच्छा कैच पकड़ा और यही वो धरती दोहरा रही है। हम धन्यवाद करते हैं हमारे सभी लाइव पे जो दर्शक हमें सुन रहे हैं और साथ ही साथ मानक मारवाड़ी भी वहाँ पर हमें लाइव देख रहे हैं और यूट्यूब पर लगातार कमेंट्स करते हुए नजर आ रहे हैं उन सभी साथियों का, क्योंकि विदाउट दर्शक ये इंडिया कप इंडिया कप नहीं रहेगा। भिन्न भिन्न भांति से, भिन्न भिन्न प्रदेशों से, राज्यों से, गांवों से, कस्बों से, गलियों से खिलाड़ी आए हैं प्रशांत जी, और आपके बारे में जानते हैं, आप मुंबई के सरताज के तौर पर जाने जाते हैं कमेंट्री में, क्या कहेंगे इस बहुत बड़े लाजवाब कार्य के लिए?
ये तो सिर्फ झांकी है, असली जंग अभी बाकी है। इंडिया कप सबसे बड़ा त्योहार, हम है तैयार, क्या आप है तैयार? बहुत बड़ा मंच है और मजा आएगा। मैं एक बार, एक बार फिर कहूंगा, जो जिस तरह से आयोजन हुआ है ना, यहाँ से हरीश पंड्या सर ने भी कहा कि बहुत सारे अच्छे इस तरह के टूर्नामेंट आने चाहिए ताकि जो खिलाड़ी हैं, जो नौजवान इस TennisCricket की तरफ आ रहे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा प्ला-, प्लेटफॉर्म बनेगा। तो ये नई सोच है संतोष नानेकर द्वारा।
जी यहां पर एक बहुत अच्छी सोच संतोष नानेकर, tenniscricket.in। यहां पर रन आउट का मौका हो सकता था, पर लीजिए किस्मत ने शायद कुछ अलग सोच रखा था। यहां पर एक अच्छी डायरेक्ट हिट लगाने की प्रयास थी, पर वो डायरेक्ट हिट थोड़े से कुछ और रन दे गए। यहां पर रनिंग बिटवीन द विकेट्स, गेंदबाज थोड़े से नाखुश हैं, गेंदबाज थोड़े से नाखुश हैं, एजाज जो है थोड़े से नाखुश यहां पर नजर आए, क्योंकि यहां से आपको रन नहीं देना था, बट रन वहां पर प्राप्त हो जाएंगे, रन यहां पर आपको प्राप्त करते हुए नजर आएंगे।
मुझे तो लग रहा है कि इस मैच में हर्षित सब कुछ चलेगा, लेकिन गलती से मिस्टेक वाला गाना नहीं बजना चाहिए। जिस तरह से फील्डिंग हुई है, देखिए एक एक रन मायने रखता है, क्योंकि आपके पास बैंक बैलेंस ज्यादा नहीं है। इस तरह से आप फील्डिंग कर रहे हैं कि ब-, यहाँ पर एक बार फिर जो कॉम्बिनेशन बन रहा था, एक तालमेल बन रहा था, वहां उसमें कुछ कमी आई है। बढ़िया, बहुत अच्छी क्रिकेट बीच मैदान पर। स्कोर की बात करें तो रन संख्या 25 रन जीतने के लिए 48 चाहिए। ये ओवर चौथा प्रगति पर है। समीकरण की तरफ आपको लेके जाऊंगा। एक बार फिर इंपॉर्टेंट मैच इंडिया कप, एक बहुत ही बेहतरीन टूर्नामेंट, शानदार आयोजन। नए बल्लेबाज मैदान के अंदर आए बंटी पटेल, प्रदीप का विकेट गिरने के बाद, और गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज तैयार है एजाज पटेल। एक तरफ एजाज पटेल और सामने है बंटी पटेल। अब जाकर मजा आएगा।
जिनेश इस वक्त है, हवा में गेंद, मिस टाइम स्ट्रोक है। जब गेंदबाजी करने के लिए आते एजाज पटेल तो बल्लेबाज हो जाते फेल, और एक बार फिर बल्लेबाज का समाप्त हुआ खेल। कमाल की गेंदबाजी एजाज पटेल द्वारा।
जी हाँ, बंटी नामक बल्लेबाज जो विश्व भर में लगातार जाने जाते हैं अपने बड़े-बड़े शॉट्स के लिए, और कल भी उन्होंने आईटीसी में बहुत सारे अवार्ड्स अपने नाम किए। बड़े अच्छी गेंद, गति का मिश्रण वहां पर बहुत अच्छा था, पर यहां पर जो है बल्लेबाज दिनेश वहां पर स्ट्राइकिंग अटैक पर मौजूद थे, जिनका विकेट वहां पर प्राप्त किया। अक्रॉस, अक्रॉस वहां पर जाने का प्रयास कर रहे थे और क्रॉस बैटेड शॉट्स में हमेशा गेंदबाज के पास मौका होता है एक विकेट चटकाने का। एजाज ने कोई चूक वहां पर बतौर फील्डर नहीं की और ये है वो जो कैच जो इनएविटेबल पोजीशन में ले आएगा। पाइवोटल विकेट। यहां पर जंग अभी शुरू हुई है, असली जंग अभी आना शेष है। 14 गेंदों में यहां पर रनों की अब आवश्यकता है 23।
अभी भी फासला बना हुआ है, एक बार फिर मजा आएगा इस मुकाबले में। मैंने पहले कहा था कि टोटल बड़ा नहीं है लेकिन बैटल बड़ा। जिस स्टेट में एक टीम एकजुट कर एक बार फिर मिलजुल कर खेलती है तो बिल्कुल वो बड़े-बड़े सितारे खे-, खेलते हैं, बहुत बड़े अच्छे गेंदबाज खेलते हैं। बहुत बढ़िया क्रिकेट, बहुत अच्छी क्रिकेट मैदान के अंदर हो रही है और तारीफ करनी होगी, प्रशंसा करनी होगी एजाज पटेल की, क्योंकि सामने से रन बन रहे थे, ज्यादा विकेट नहीं गिरे थे, लेकिन इस ओवर में आज एजाज पटेल ने बहुत बढ़िया तरीके से स्ट्राइक किया, शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन। ये सरदार असरदार इस मुकाबले में
जी हाँ, बहुत असरदार। और मैं तो ये कहूंगा कि चाहे कोई कितना भी बड़ा नास्तिक क्यों ना हो, ऐसी परिस्थितियों में जब मुकाबला आ जाता है ना, आप जरूर भगवान से अपने अपने प्रार्थना करते होंगे कि चलिए हमारी टीम को थोड़ा सा यहां से जितवा दीजिए। पर चलते हैं अगली गेंद की तरफ। राइट आर्म ओवर the wicket के साथ गेंदबाज आए, यॉर्कर स्पेशलिस्ट के नाम से हम इन्हें जानते हैं, निश्चित तौर पर बड़े अच्छी करते हैं गेंदबाजी। Running between the wickets are always the very precious part of any game. Prashant ji, अद्भुत रनिंग बिटवीन द विकेट, अद्वितीय, विस्मरणीय।
बिल्कुल बहुत अच्छी क्रि-, क्रिकेट बीच मैदान पर और विकेट के बीच अच्छी तालमेल दोनों बल्लेबाजों द्वारा। तेरह गेंदों का खेल, इक्कीस रनों की जरूरत है मुकाबला जीतने के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर गेंद थी, टप्पा खाने के बाद बिल्कुल थोड़ी बाहर की तरफ जाते हुए गेंद को खेलना चाहते थे ऑफ साइड पर और ड्राइव लगाने की कोशिश, बल्ले का अनुरूप किनारा, विकेट कीपर ने थोड़ी गलती की है। आखिरी गेंद पर बिल्कुल सफलता मिलती, आखिरी गेंद पर अगर देखें तो बिल्कुल वो बिंदी गेंद, इससे पहले लगातार स्ट्राइक किया था एजाज पटेल ने। अब जाकर आपके पास बारह गेंदें हैं, जीतने के लिए बीस रनों की जरूरत है। मैदान के अंदर चल रहा है घमासान, हर पड़ाव को जीतने के लिए खिलाड़ी लगा रहे जी जान। टीवी रखे on, game is on, game is on, मजा आएगा इस मुकाबले में।
और ये अब ऐसा मुकाबला है जो निश्चित तौर पर नाखून आपके बचने देगा नहीं। वहां पर नील बाइटिंग फिनिश की तरफ ये मुकाबला जा रहा है, ब्रेथ टेकिंग मुकाबलों की तरफ जा रहा है। और बता दें आप सभी को कि जरा अगर आप सीट पर बैठे हैं तो उसके कोने पर न बैठिएगा कभी भी, अन्यथा आप गिर सकते हैं। और क्या अब लॉयन जो है हंट कर जाएगा और कैसे जंप करेगा, कैसे शिकार करेगा, ये देखना बेहद जरूरी है। इनडेलिबल यहां पर मुकाबले यहां से चल रहे हैं। और ग्लीफुल बात है कि सबसे अच्छी बात कि यहां पर दोनों ही टीम की जो स्पिरिट है वो बहुत अच्छी है। देखिए, एक तरफ RAJASTHAN MP के लड़ाके हैं जो बिल्कुल भी मुकाबला नहीं छोड़ेंगे, और दूसरी तरफ गुजरात के गरजने वाले शेर हैं।
हाँ, बिल्कुल सही कहा, दोनों तरफ अगर देखें तो लड़ने का जज्बा है, जुनून है, वो अच्छी बात है। अब बारह गेंदों में जीतने के लिए चाहिए बीस रन। बल्लेबाज स्ट्राइकर पर बल्लेबाजी करने के लिए फिलहाल तैयार हितेंद्र जडेजा, जिनके पास काबिलियत है, जिनके पास अनुभव है। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं तो बंटी पटेल, साकिब गेंदबाजी करने के तैयार। साकिब का ये दूसरा ओवर है, इनका स्पेल भी बहुत महत्वपूर्ण है। फील्डिंग के जमावट, फ्लाइंग स्लिप, एक गली point, deep cover long off, on side पर बड़ा स्ट्रोक, हवा में खेलते हुए टाइमिंग बेहतरीन, गेंद बॉडी लाइन के बिल्कुल बाहर जाती भी, यूं जमीन पर बैठकर क्यों आसमान देखता है, खोल दे अपने पंख, जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। क्या खूबसूरत शानदार एनबी सिक्सर,
ये एक शोर है जो उठेगा और दौड़ेगा। हितेंद्र रिमेंबर द नेम, दौड़, क्या बात है। फील्ड को यहां पर दौड़ा दिया, आउटसाइड लेग स्टंप वहां पर गेंद था, लाजवाब फ्लिक, सूर्या की याद दिला रहा है ये हितेंद्र। अद्भुत अंदाज में ये शॉट खेला, गूंज, गूंज दिया है यहां पर ये हुकार, हुकार भरी है और ये टैलेंट के कुरुक्षेत्र में अपना ये बड़ा छक्का जड़ा है।
शानदार स्ट्रोक था, बेहतरीन टाइमिंग, क्योंकि प्रेशर बन रहा था। पिछले चार ओवर की कहानी देखिए तो हर्षित हर बार बिंदी गेंद आई थी और पांचवी गेंद पर अगर अगर देखें पांचवी ओवर की जो पहली गेंद थी उस पहली गेंद पर सिक्सर, लेकिन पिछले चार ओवर की कहानी बिंदी के साथ शुरुआत थी। अब एक बार फिर बल्लेबाज ने पूछा स्वागत नहीं करोगे, स्वागत नहीं करोगे तो बिल्कुल सिक्सर के साथ स्वागत गेंदबाज का, साकिब का स्वागत हुआ है।
एग्जैक्टली, ये हुंकार है, ये दहाड़ है, ये टीम के ये बल्लेबाज पहाड़ है जिसे कोई चढ़ नहीं पाता है अक्सर आसानी से। गुजरात की ये टीम है, बट RAJASTHAN MP भी कह रहे हैं कि चलिए हमारे खून में भी वो क्रिकेट दौड़ता है, रगों में वो पहुंचता है। और कैसे अब ये कप्तान जो है अपनी टीम को संवारेगा। नदीम धनुरी एक बड़ा नाम है, इरादों में लिए ललकार है तैयार, शॉट्स में इनकी मजबूती रहती है, बट अभी बतौर कप्तान अपने गेंदबाजों को क्या समझाते हुए दिखेंगे। अगली गेंद, ये देखिए फिर से सेम शॉट रिपीट करना चाहते थे, बट सबसे अच्छी बात क्या थी, पिछली बॉल जो थी वो लेग स्टंप पर थी और ये जो बॉल थी ऑफ स्टंप के बाहर थी। तो अब ऐसा समय आ चुका है प्रशांत जी कि अब अपनी स्किल्स के साथ-साथ कैसे आप आपकी मानसिकता का उपयोग करते हैं। मैं कहता हूं क्रिकेट को हमेशा एक आउटडोर चेस।
फुल टॉस ऑफ स्टंप के बाहर एक बार फिर वाइड यॉर्कर, अच्छी गेंदबाजी, अब फुटवर्क नहीं है। पहली गेंद बिल्कुल आपने सही कहा कि स्टंप के अंदर थी, लेग स्टंप के ऊपर उसके ऊपर प्रहार, उसके बाद में आउट ऑफ the stump अच्छी गेंदबाजी। अब जाकर और एक गेंद जो फुल लेंथ ऑफ स्टंप के बाहर थी, आपके पास नौ गेंदें शेष है, चौदह रनों की जरूरत है। एक सिक्सर आने के बाद कमबैक किया साकिब ने। कमबैक करना हर्षित आना चाहिए। बहुत अच्छा बैटल तेरी मेरी बीच मैदान पर चल रही है।
जी हाँ, बाउंस बैक सबसे ज्यादा ऐतिहासिक होते हैं यहां पर। और चलते हैं पहले अगली गेंद की तरफ।
और इस बार ऊँचा है ये गेंद, तारा मंडल को टाटा बाय बाय। जाइए महज उठाकर लाइए गेंद, मुकाबले को लेकर जा रहे हैं समाप्ति की तरफ़। ये बल्लेबाज नहीं है, आम है, बड़ा ही खास। Remember the name one more time.
क्या जबरदस्त स्ट्रोक था, टाइमिंग बहुत ही बेहतरीन। दोबारा अगर देखें तो हर्षित स्लॉट में गेंद है, देखिए स्लॉट में गेंद है, पहले से वो तैयार थे बड़े स्ट्रोक के लिए। खूबसूरत स्ट्रोक है, टाइमिंग बेहतरीन। ना सूरत देखते हैं ना मूरत देखते हैं, ये तो अपने टीम की जरूरत देखते हैं। खूबसूरत शानदार एनबी सिक्सर। ये भी अच्छा स्ट्रोक है, लॉन्ग पर खिलाड़ी तैनात है, बहुत तेजी के साथ गेंद की तरफ आए, गेंद को रोक लिया, एक रन आप नहीं बचा सकते हैं। दो सिक्सर ने कहानी में बिल्कुल पलटवार हुआ। हितेंद्र जडेजा शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं। स्कोर की बात करते एक बार फिर जीतने के लिए अड़तालीस चाहिए, आपके पास गेंदे शेष है अभी फिलहाल सात गेंदे और सात रनों की जरूरत है मुकाबला जीतने के लिए।
हितेंद्र जडेजा जड़ते जा तू जड़ते जा, क्या बात है। एक वो जडेजा हैं जो अपनी टीम को फाइनल तक पहुँचा चुके हैं। क्या ये जडेजा जीत के साथ शुरुआत करेंगे? अभी जरूर ऑफ स्ट्राइक पर हैं, बाहर की तरफ ही निकलता हुआ गेंद, बल्ला लगाया, छह गेंदे बचेगी अब शेष। इतिहास की हम लगातार बात कर रहे थे, आज के दिन का one of the very finest game ये बन सकता है। छह गेंदे छह रन। प्रशांत जी अभी तक गेंदबाजों में आपको राजू नजर आए, इरफान नजर आए, शाकिब नजर आए, एजाज नजर आए। क्या एजाज डाल सकते हैं अंतिम ओवर? आपकी कौन है पिक?
देखिए यहाँ से चार ऑप्शन है, लेकिन एक इसमें से अगर देखें तो संकेत कारण इसके साकेत, साकेत जिन्होंने जो गेंदबाजी की बहुत बढ़िया और स्टार्ट अच्छा किया था, लेकिन फिलहाल आगाज, आगाज बहुत अच्छा था, अंजाम अच्छा नहीं है। इस ओवर में हितेंद्र ने बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी की, दो सिक्सर इंपॉर्टेंट थे, जो अगर प्रेशर बन रहा था बल्लेबाजों के ऊपर वो थोड़ा सा कम हो गया। अब छह गेंदे छह वाला मैच है, आपके पास ऐसा गेंदबाज होना चाहिए जो बिल्कुल लेंथ लाइन पर निर्भर रहे, विकेट लेते रहे, मैच को एक बार फिर बनाने के लिए एक बार फिर शोल्डर डाउन नहीं होने चाहिए। मैच अभी भी बन सकता है, इस उम्मीद के साथ आपको गेंदबाजी करनी है। कप्तानी बहुत इंपॉर्टेंट है, असली हीरे की परख जोहरी को होती है, वही काम कप्तान का है। सही जगह पर एक बार फिर या एक बार गेंद हाथ में जाएगी तो मजा आएगा। मैच समाप्त नहीं है, मैच अभी भी ऑन है।
जी हाँ, हीरे को तराशना होता है। कप्तान अब किस गेंदबाज की तरफ वहाँ से जाएँगे और गेंदबाजी क्रम पर हैं इरफान। लेफ्ट आर्म गेंदबाज, चतुराई भरी बल्लेबाजी, सेंसिबल बल्लेबाजी, क्लेवर, ब्रेव, जितने आप एडजेक्टिव जानते हैं इंग्लिश में सबको यूज कर दीजिए यहाँ पर। बहुत ही सहनशील और धैर्यवान बल्लेबाजी, परिपक्वता की पहचान है खिलाड़ी। और बड़ा शॉट नहीं देखा, अक्सर अमूमन इस समय पर बल्लेबाजी गलती कर जाते हैं प्रशांत जी, पर जैसा आपको पूर्णतः अनुभव है, इस बल्लेबाज का अनुभव था, डबल चुराया।
और बंटी पटेल एक सेंसिबल खिलाड़ी है, गेम चेंजर खिलाड़ी, मैं भली बात ही जानता हूँ। इस वक्त टीम की क्या जरूरत है वो जानते हुए इन्होंने बिल्कुल पैरों की तरफ गेंद थी, कलाई के साथ मोड़ दिया था स्क्वायर की तरफ और दो रन मुकम्मल किए। पाँच गेंदे और जीतने के लिए चार रनों की जरूरत। इरफान तैयार, राइट अप ओवर दो विकेट गेंदबाजी कर रहे हैं।
ये भी अच्छी गेंद है, सामने खिलाड़ी है और ये अच्छा थ्रो होना चाहिए। अगर अच्छा थ्रो होता, डायरेक्ट हिट होता तो बिल्कुल मैच में बिल्कुल पलटवार होता। लेकिन हर्षित क्रिकेट जो है ना अगर बगर से नहीं होती। यहाँ शिकार आपके सामने था लेकिन निशाना सही नहीं था। चार गेंदे और जीतने के लिए बिल्कुल यहाँ से अगर देखे तो केवल अब चाहिए। और
जी हाँ, तीन रन और यहाँ से तीन रन चाहिए इस मुकाबले में जीतने के लिए। और कहना पड़ेगा ना, जिस राह पर आप निकले हैं उस राह पर कहीं बिखरे भी हैं, तो आपको वो चाहत जो है वो यूँ ही आपको आगे लेकर जानी है। हमने कई दफे ऐसे मुकाबलों को पलटते हुए देखा है। जरूर एक बार अपील यहाँ पर की जा रही है, चेक किया जा रहा है, बट, uh, वो याद आता है ना हमें वो बांग्लादेश के विरुद्ध मुकाबला, हार्दिक पांड्या गेंदबाजी अटैक पर थे, लगभग इसी क्षण का वो मुकाबला था, पर वहाँ पर पीछे कौन थे विकेट के, जो विकेट के पीछे से मुकाबला पलटना जानता है महेंद्र सिंह धोनी, वैसा ही आज कार्य पूरी राजस्थान और मध्य प्रदेश की टीम को मिलकर करनी होगी। और उनके जो टीम के ओनर हैं रिहांक मोहंती साहब, वो भी बड़े अद्भुत हैं और बहुत अच्छे इंसान हैं। और गुजरात की टीम के ओनर की तारीफ भी जितनी की जाए शायद उतनी कम है। प्रशांत जी,
वनराज सिंह गोहिल टीम के ओनर, उसके साथ रवि पटेल कोच है, मैनेजर अमित राणा। लेकिन एक अच्छी गेंद, एक अच्छी गेंद राजस्थान को डालनी है। मैच में बिल्कुल कमबैक हो सकता है। मैच को आपको पकड़ के रखने की जरूरत है। अभी बिल्कुल गुजरात का पलड़ा भारी है, क्रिकेट में बहुत सारी चीजें हो सकती है। क्रिकेट का खेल बिल्कुल अनिश्चितताओं से भरा हुआ है। स्ट्राइक किरण पर बल्लेबाजी करने के लिए बल्लेबाज हितेंद्र अभी तक बहुत अच्छी पारी रही है, दो सिक्सर इनके बल्ले से। इरफान तैयार, लाइन लेन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्लीप है, गली है। इस वक्त आप देख रहे हैं एक खिलाड़ी बिल्कुल आगे लेके आए हैं, इस कवर का कवर का खिलाड़ी आगे है। शॉर्ट मिड विकेट दायरे के अंदर बहुत आगे, सिंगल बचाने के लिए कैचिंग पोजीशन पर है। दिल की धड़कनें बहुत तेज होती हुई इस वक्त इंपॉर्टेंट रोल खास करके इरफान का, क्या इस मुकाबले में वो पलटवार करेंगे? सेट बल्लेबाज आँखें जम चुकी है बल्लेबाज हितेंद्र जडेजा की, अभी तक बहुत अच्छी बल्लेबाजी। सात गेंदों में इन्होंने सोलह रन बनाए हैं, अच्छा स्ट्राइक रेट। हवा में उछाला, मिड ऑफ का खिलाड़ी दायरे के अंदर, गेंद बिल्कुल बॉडी लाइन की तरफ जा रही है। भीड़ में लगे तो उसको धक्का कहते हैं, हवा से उड़ के मैदान के बाहर जाए उसको छक्का कहते हैं, बाजी में लाए पलटवार उसे हुकुम का कहते हैं। रविंद्र जडेजा एक बार फिर बहुत बड़े खिलाड़ी है, लेकिन हितेंद्र जडेजा का कम है। बहुत बढ़िया तरीके से गेंद को कहा जा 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 और ले क्या, क्या कमाल का स्ट्रोक था। खूबसूरती के साथ ये मुकाबला समाप्त किया और जबरदस्त प्रहार हितेंद्र जडेजा द्वारा।
जी हाँ, जड़ता जादू जडेजा, क्या खेला है ये हितेंद्र, अद्भुत अंदाज में किया है इस खिलाड़ी ने प्रदर्शन। और ये है बड़ा ही दावेदार, खूब लंबी तानी है, रुकने की नहीं ठानी है, क्लीन अप एवरीथिंग। एक बहुत ही क्लीन हिट था, the man the mind the legend. आप रविंद्र जडेजा की बात करते हैं, बट कहना पड़ेगा जडेजा आला रे आला, हितेंद्र आला। और यहाँ पर आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, और मैं चाहूँगा जरा बल्ला ऊपर करते हुए आए दोनों बल्लेबाज। गुजरात को जीत के साथ लगाया है परचम और बतलाया है, they entered in the India Cup.
बट राजस्थान, मध्य प्रदेश, आप दोनों की जो निश्चित तौर पर एक साथ मिलकर टीम आई है, अभी तो सिर्फ शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
ये तो सिर्फ झांकी है और असली जंग अभी बाकी है, क्योंकि और एक बड़ा मुकाबला, बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, तो मैच जल्दी शुरू करना है। मैं दरख्वास्त करूंगा उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र ए एन बी वॉरियर्स ज्यादा समय ना ले, क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम है। वक्त के नजाकत के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है। जिन्होंने मुकाबला जीता बिल्कुल आज बालाजी गुजरात, कंग्रेचुलेशन। राजस्थान बहुत अच्छे लड़े क्योंकि इनके पास ज्यादा बैंक बैलेंस नहीं था। और अब समय हो गया है मैन ऑफ द मैच का, तो चलते हैं, हमारे साथ जुड़ रही है Reshma Mayekar. Over to Reshma Mayekar.
और आइए रेशमा जी की तरफ चले, उससे पहले आइए आप सभी को बता देते हैं कि कैसा ये स्कोर कार्ड इस मुकाबले का आगे की तरफ बढ़ा है। बहुत सारे दर्शकों को जुड़ने के लिए एक बार पुनः अभिनंदन करते हैं। बस जो पारी यहाँ पर आपको नजर आई वो काबिल तारीफ थी और इसीलिए।